नवस्कार मैं विकास इजी टेक्निक यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं कि आपका जो अप्रेंटिशिप 111 बैच का जो रिजल्ट है वो पॉप्लिक हो चुका है तो यहाँ पर कुछ रिजल्ट में प्राब करेंगे उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा यदि आपको वीडियो से इंफरमेशन मिल लाइए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजेगा और अपने दोस्तों में भी सेयर कर दीजिए ताकि उनको भी यह जानकारी मिल सके यदि आप चैनल पर पहली वार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज चैनल को भी सस्क्राइब कर लीजिए जिससे आपको आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे सामने यहाँ पर एक जो मार्शेट है वो ओपन है यहाँ पर मैंने अभेर् टूटल मर्शेट हैं वा भी गलत हैं तो यहाँ पर देखिया टूटल मार्ची सबसोय है और यहाँ पर जो अगृर्धिक को नंबर मिले हैं वो 368 तो यहाँ पर چासे हैं था आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दे रहा हूं कि आपको अपनी समस्या को कैसे समाधान करेंगे तो यहां पर और भी यदि आपका कोई नाम में मिस्टेक है या आपके यहां पर आई टी आई पास आउट यस या नो आ रहा है तो आई टी आई नान आइटिया यो भी कोई भी प्राबलम आपकी है तो आपको अपनी प्राबलम को कैसे साल्ब कराना है तो उसके लिए आपको इस वीडियो में सुरूर से लास्ट तक बने रहना है तो चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं अपरेंटिस इंडिया.gov की आफिसियल साइड पर हूँ तो इस तरीके से ऑपन हो जाएगा. तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इसकी प्रोफाइल हैं. आपको यहाँ पर जाना है AITT grievance आपको AITT grievance पर click कर देना है जैसे आप AITT grievance पर click करेंगे तो आपके सामने कुछ interface इस तरीके से आ जाएगा तो आपको grievance listening इधर लिखा दिख जाएगा आपको यहाँ पर देखे plus icon बना है उसके बाद में race लिखा है तो आपको उस पर click कर देना है जैसे आप grievance पर click करेंगे तो आपके सामने कुछ interface इस तरीके से आ जाएगा तो देखे race grievance request यहाँ पर आप अपनी grievance request कर सकते हैं यहाँ पर देखे एकजाम आपका है जो 111 बैच है आपको यहाँ पर category चूझ कर लेना है जैसे आपको यहाँ पर result proceed में problem है result proceed with zero mark और incorrect mark तो आपको यह दी mark set में number से कुछ mistake है तो आपको यहाँ पर zero या incorrect mark पर click कर देना है जैसे आपको यहाँ पर इसका category को चोझ कर लेना है और आपको यहाँ पर अपना subject लिख देना है कि आपकी problem क्या है आपके theory यानि trade theory के number update हुए या नहीं तो उससे संबंदित यहाँ पर आपको type कर देना है आपको यहाँ पर description में उससे संबंदित पूरविस्तार पूरवक बता देना है उसके बाद में यहाँ पर है supporting document आपको यहाँ पर एक supporting document भी लगाना है तो आप अपना जैसे result देखेंगे उसको download कर लीजिएगा और उसको आपको यहाँ पर upload कर देना है जैसे आप submit पर click करेंगे तो आपकी grievance जो है वो registered हो जाएगी उसका समाधोहन आपका जो है जल्दी कर दिया जाएगा और आप अपना यहाँ पर profile में आके जब भी आएंगे तो आपको AITT grievance पर आना होगा तो आपकी जो request होगी वो यहाँ पर आपकी 100 हो जाएगी जैसे आपको यहाँ पर दिख जाएगा तो आपका वो request के विसे में जो प्रक्रिया है वो आगे तक चलती रहेगी और completely successful कर दी जाएगी यह दिग्रिवेंस में समस्या का समाधान जल्दी से नहीं हो सकता है तो आप AITT का जो office है जो आपका regional director करके RDSD है तो आप अपने RDSD में contact करके इसको जल से जल सही करा सकते हैं उमिद करता हूँ आपको इस वीडियो से information मिली होगी यदि आपको वीडियो से information मिली है तो प्लीज वीडियो को like जरूर करिएगा और अपने दोस्तों में भी share करिए ताकि उनको भी या जानकारी मिल सके यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज च वीडियो की notification मिल सके सबसे पहले तो चलिए मिलते हैं अब अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद